स्क्रीन पे जो ये दिख रहे हैं ये हैं Black Soldier Fly के लार्वा और ये एग्स को हैच करने के बाद ये ऐसे दिखते हैं। अब इन्हें फीडिंग ट्रे में फीड करने के लिए डाल दिया गया है, लेकिन इनको एग से कैसे हैच करते हैं आज की वीडियो में हम ये पूरी जानकारी आपको देंगे, कैसे एग कलेक्ट करते हैं और कैसे एग को हैच करते हैं। नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका Nature Care Farm देहरादून के यूट्यूब चैनल में। आज है Black soldier fly farming online training की video number four. Video number one two three पहले ही हमारे चैनल पे आ चुकी हैं, जो कि आपको आई बटन पे भी मिल जाएंगी और एंड स्क्रीन पे भी मिल जाएंगी। पूरी प्लेलिस्ट हमारे चैनल पे उपलब्ध है। आज की वीडियो, ये जो आप स्क्रीन पे देख रहे हैं ये फ्लाई केज है और फ्लाई केज के अंदर जो बॉक्स दिख रहा है इसमें सबस्ट्रेट भरा हुआ है, यानी कि जिससे स्मेल आती है, और उसके ऊपर ये एगीज रखी हुई हैं और इन एगीज के अंदर Black Soldier Fly अपना एग लेइंग करती हैं। तो ये एगीज हमने कलेक्ट कर ली हैं, ये आप देख सकते हैं। इनके बीच में जो गैप होता है इसके अंदर ये एग लेइंग करती हैं। ये पूरा एग से भरे हुए हैं ये, तो ये उसमें से एगीज हमने निकाल के बाहर रख ली हैं। पहले भी मैंने इनको हैच करने के तरीके आपको बताए हैं और आज मैं दोबारा से डिटेल से ये बता रहा हूँ कि कैसे इन एग्स को हम इससे कलेक्ट करते हैं, फिर इनको हम कैसे हम हैचिंग पे लगाएंगे जिससे कि हमें ज़्यादा से ज़्यादा एग्स हमारे हैच हो जाएं, हमारे एग ख़राब ना हो। तो ये हमने एगीज वहाँ से निकाल के रख लिए हैं। नीचे ये टिश्यू पेपर हैं, इनके ऊपर रख लिए हैं, क्योंकि कुछ एग ऐसे होते हैं कि जो इस समय हैच होने लग गए होंगे तो उनसे टाइनी लार्वा निकलने लग जाते हैं, तो ये टिश्यू पेपर पे वो चिपक जाएंगे। जब उन एग को हम उसमें रखेंगे सबस्ट्रेट में तो ये भी उनके साथ वहाँ पे चले जाएंगे। तो ये जो रबड़ बैंड है, इस रबड़ बैंड को हम इससे निकाल लेते हैं पहले। अब ये रबड़ बैंड निकालने के बाद एक एक करके हम इन प्लेट को हम लेते रहेंगे जो लकड़ी की हमने एगीज बनाई है। एगीज कैसे बनानी है ये आप देख सकते हैं। ये लकड़ी के ऐसे टुकड़े हमने लेने हैं और इन एक के ऊपर एक, एक के ऊपर एक रखना है और बीच में इनमें गैप मेंटेन करना है। तो गैप करने के लिए आप कुछ भी यहाँ पे रख सकते हैं। ये कोई भी नाइफ हमने लिया है जैसे, या कोई भी ऐसी पतली चीज़ आप ले लें और उसको हल्के से इस पर टच करेंगे, ये अपने आप ये निकलते जाएंगे। तो इस तरीके से इन एग्स को हमने कलेक्ट करना है। एक एक करके सारे एग्स हम कलेक्ट करेंगे। तो ये आप देख सकते हैं कितने सारे एग्स इन एगीज में दिए हुए हैं हमारी फ्लाई ने। इन एग को आप सेल भी कर सकते हैं, लेकिन ध्यान रहे कि तीन दिन के अंदर अंदर ये एग हैच होने लग जाते हैं। तो कुरियर से अगर हम किसी को भेजते हैं ये एग तो रास्ते में ही हैच हो जाते हैं और वो ख़राब होने के चांसेस बहुत ज़्यादा होते हैं। इसलिए अगर आप भी ये farming करना चाहते हैं और कल्चर के लिए आपको सीड की रिक्वायरमेंट है तो आप हमारे से कांटेक्ट कर सकते हैं, लेकिन उसमें हमें एग नहीं भेजते हैं क्योंकि एग ख़राब हो जाते हैं। उसमें हम प्री प्यूपा भेजते हैं। तो प्री प्यूपा सेफ होता है, वो कुरियर में पैकेट अगर कैसा भी गिरे, उल्टा भी हो जाए या कहीं दब भी जाए तो वो ख़राब नहीं होते, वो सेफली आप तक पहुंच जाते हैं और प्री प्यूपा से आप फ्लाई बनेंगी, फ्लाई फिर एग लेइंग करेंगे और ऐसे इनको हैच करके आप आगे farming कर सकते हैं। तो उसके लिए जो स्क्रीन पे नंबर दिया गया है उस नंबर पर आप व्हाट्सएप करें, कॉल ना करें, सिर्फ व्हाट्सएप पे आप मैसेज करें तो उस पर ही आपको जैसे ही टाइम मिलेगा पूरी जानकारी दे दी जाएगी। तो एक एक करके हम इसको ये हैच करने के लिए एग को कलेक्ट कर रहे हैं वन बाय वन, और आपको ये दिखा भी रहे हैं कि कितने सारे एग्स लेइंग करती है Black Soldier Fly एगीज के अंदर। ये एगीज के अंदर तभी एग लेइंग करेगी जब आपने जो ये एगीज जहाँ पे रखी हैं उसके नीचे कुछ फ्रूट्स वगैरह या कोई ऐसी चीज़, सड़े हुए फ्रूट, पुराने फ्रूट रखने हैं जिनसे कि स्मेल आए, तो फ्लाई को लगता है कि हमारे एगीज के लिए इसके अंदर फीड है, तो यहाँ पे हम एग लेइंग करेंगे तो कुछ टाइम बाद ये हैच होके उसमें चले जाएंगे और वो आगे सरवाइव करेंगे। अगर उसके अंदर कोई स्मेल नहीं आएगी, कोई फ्रूट आपने नहीं रखा होगा उस बॉक्स के अंदर, तो ये इधर उधर कहीं भी अपना एग लेइंग कर लेंगी। तो इस तरीके से ये बहुत सारे एग हमारे पास से कलेक्ट हो रहे हैं और इनको कलेक्ट करके हम फिर हैचिंग पे लगाएंगे। अब ये दूसरी एगीज लेते हैं हम, दूसरी में भी ये देखो बाहर तक ये निकल रखे हैं एग, इसका भी ये रबड़ बैंड हम हटा लेंगे और ये जो बीच का गैप है ये इतना ही गैप मेंटेन करना है, इस चीज़ का ध्यान रखें। ज़्यादा गैप रहेगा तो फिर भी वो एग लेइंग नहीं करेंगे और ज़्यादा पतला गैप रहेगा तो फिर भी वहाँ पे वो अच्छे से एग लेइंग नहीं कर पाएंगे फ्लाई। तो ये जितना गैप आपको वीडियो में दिख रहा है, और उस ये देखो इस पे भी ये बहुत अच्छे से एग है, पूरा का पूरा ये भर रखा है एग से। तो इन एगों को आप आराम आराम से किसी नाइफ़ की मदद से या पतली सी कोई भी चीज़ ऐसी हो उससे आप उनको करें जिससे कि एग ख़राब ना हो। ये इसमें है और ये देखो ये पूरा भर रखा है। ये दोनों साइड आपको देखना हो, ये नीचे जो रखी हुई है एगीज उसमें देखिए एक छोटा सा लकड़ी का टुकड़ा है, वो गैप मेंटेन करने के लिए, ये जो हटाया मैंने, ये गैप मेंटेन करने के लिए है कि बीच में गैप रहना चाहिए, उस गैप के अंदर ही ये एग लेइंग करेंगी। तो इस तरीके से हमने ये दोनों एगीज जो थी उनका जितने भी एग थे उसके अंदर वो सारे एग हमने ये एक टिश्यू पेपर के ऊपर कलेक्ट कर लिए हैं। अब हमें करना है इन एग को हैच करने के लिए सबस्ट्रेट तैयार करना है। सबस्ट्रेट तैयार कैसे करते हैं वो अभी हम वीडियो में आपको ये दिखा रहे हैं, और फिर उसके ऊपर हैचिंग के लिए इन एगिस को हम रखेंगे। ये बॉक्स हमने ले लिया है जिसमें कि हमें हैच करना है इन एग्स को, और ये जो पैकेट में रखा हुआ है ये है चोकर, तो इसमें से हमने ये चोकर इस बॉक्स में डाल देना है।
एक अच्छी सी मोटी लेयर इसकी चोकर की हम इसमें डाल देंगे। इस चोकर को हम सबस्ट्रेट के तौर पे इसमें लेते हैं और चोकर के राइस पॉलिश अगर है आपके पास तो वो भी आप ले सकते हैं और ये चोकर भी आप आसानी से ले सकते हैं, इजीली दुकान पे मिल जाता है। वीट ब्रान भी इसको बोलते हैं। ये चोकर ले लिया। अब इस चोकर को हम पानी से गीला कर देंगे अच्छी तरीके से। इसमें लगभग लगभग इतना गीला करना है इसको, जैसे हम आटा गूंदते हैं तो उससे भी ज़्यादा। ये देखिए इसमें हम ये पानी मिला के और इसको अच्छे से ऐसे मिला लेना है, जो कि पूरा पानी ये सोख कर ले। इतना भी नहीं होना चाहिए कि पानी आपका बाहर बहता रहे और ज़्यादा ड्राई भी नहीं होना चाहिए। तो ये देख सकते हैं आप, आइडिया इससे आप लगा सकते हैं कि कितना पानी हमने इसमें मिलाया है। एकदम पूरा गीला रहना चाहिए ये, क्योंकि दो तीन दिन में जब तक इसमें ये एगीज आपके आएंगे तो धीरे धीरे नहीं तो ये ड्राई हो जाता है। फिर भी अगर आपको लगता है कि आपने ये रखा हुआ है और ये बहुत ज़्यादा ड्राई हो गया है तो आप इसके ऊपर स्प्रे कर सकते हैं पानी का, या थोड़ा पानी डाल सकते हैं। लेकिन ये ध्यान रखें, जो एग्स आपने रखे हुए होते हैं उन पे बिल्कुल भी पानी नहीं लगना चाहिए। अगर उन पे पानी लगेगा तो एग्स ख़राब हो जाएंगे। तो इस तरीके से ये गीला करके हमने ऐसे इसको रख दिया है। अब हम क्या करेंगे, जो ये बॉक्स में ये सबस्ट्रेट हमारा तैयार हो चुका है, ये पेपर कप एक उल्टा करके हमने रख दिया। ये ज़्यादा एग्स के हैं तो ये दो रख दिए हमने। और इसके ऊपर देखिए हल्की सी बाउंड्री है बैक साइड में भी, क्योंकि इसके ऊपर हम एग रखेंगे तो एग नीचे नहीं गिरेंगे। तो कोई भी ऐसी चीज़ आप रख सकते हैं जो कि दो तीन इंच ऊपर रहे, आपका सबस्ट्रेट से दो तीन इंच ऊपर रहे, ताकि ये सबस्ट्रेट का पानी टच ना हो एग से। और इसके ऊपर हमने एग को ऐसे रख दिया है। और अगर आप ये एग को कलेक्ट नहीं करते हैं या कहीं से मंगाते नहीं हैं, इधर उधर नहीं ले जाना है, तो इस कप के ऊपर इस एगीज़ को आप डायरेक्ट रख सकते थे। जो वो लकड़ी की एगीज़ हमने बनाई थी उसको इसके ऊपर रख सकते थे, पिछली वीडियो में जैसे मैंने आपको दिखाया था। तो तब भी उस एगीज़ से भी अपने आप ये हैच होके उसमें चले जाते हैं। अब ये इसको वन वीक के लिए हम इस तरीके से ही रख देंगे और वन वीक के बाद इसमें से हमें छोटे-छोटे लार्वा मिलेंगे, उनको हम फीडिंग के लिए फीडिंग ट्रे में शिफ्ट कर देंगे। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिए, share कीजिए। अगर अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को भी दबा। हमारे चैनल पे पोल्ट्री farming और fish farming को प्रॉफिटेबल कैसे बनाया जाए, उनकी feed कॉस्ट को कम कैसे किया जाए, उसके लिए अलग-अलग तरीके के लिए जैसे insect farming, black soldier fly farming, meal worm farming, super worm farming, इन सब की वीडियो उपलब्ध रहती है। सारी प्लेलिस्ट हैं, वहाँ पे जाके आप देख सकते हैं। Thank you, thank you very much.